हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम 150 एम्पियर inverter battery से हम कितना लोड चला सकते हैं और कितने घंटे तक हम अपने घर का लोड जो है वो चला सकते हैं। मतलब कि दोस्तों, अगर हमारे घर पे 300 वाट लोड है तो हम अपने 150 एम्पियर battery से हम कितने घंटे जो है अपना 300 का लोड जो है चला सकते हैं। तो इस वीडियो में हम सारा कुछ क्लियर समझाने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इस टॉपिक पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो भी बना रखा था, लेकिन बहुत सारे लोगों का डाउट था, तो मैंने सोचा एक क्लियर एकदम फ्रेश वीडियो बनाते हैं और आपको बताते हैं। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि जो लोग उस वीडियो को देखे होंगे, नहीं समझ में आया होगा, तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए ही देखना। अदरवाइज़ दोस्तों स्किप करके देखते हो तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आने वाला है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि हम अपने 150 एम्पियर की battery से कितना लोड चला सकते हैं और कितने घंटे तक चला सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास 150 एम्पियर battery के अलावा कोई और battery है, 100 एम्पियर है, 200 एम्पियर है, 220 एम्पियर है, तो कोई मैटर नहीं करता है। जो मैं कैलकुलेशन आपको दिखाने वाला हूँ, बस आपको ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर हमारे पास 150 एम्पियर की battery है तो हमें ये देखना होगा कि हमारी जो 150 एम्पियर की battery है वो कितने वाट तक की होती है। क्योंकि दोस्तों, हमें हमारे घर में जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं उन सभी को हम पहले वाट में देखना होता है कि जितनी भी लोड हमारे घर में है वो सभी पे वाट लिखा हुआ होता है। जैसे हम एक 9 वाट का एलईडी बल्ब जलाते हैं तो 9 वाट की होती है। हमारी जो टीवी होती है एलईडी, वो करीबन 50 वाट की होती है। और इसी तरह से दोस्तों, हम जितनी भी लोड चलाते हैं सभी लोड को पहले हमें कैलकुलेट कर लेना है। तो उससे पहले हमें क्या करना होगा, हमें ये जानना होगा कि हमारी जो battery है वो कितने वाट की है। तो वाट जानने के लिए सपोज़ अगर आपके पास 150 एम्पियर की battery है तो यहाँ पर 150 लिख के अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है 12 से। अब 12 से क्यों मल्टीप्लाई करना है दोस्तों, क्योंकि हमारी एक जो battery होती है वो 12 वोल्ट की होती है। अब दोस्तों 1800 वाट यहाँ पर निकल के आता है। तो यहाँ पर हमें दोस्तों 1800 वाट क्लियर नहीं है, क्योंकि दोस्तों उसमें कुछ पावर फैक्टर भी होता है, जैसे करंट कुछ लॉस भी होता है। जैसे हमारा battery जो है हमारा इन्वर्टर से कनेक्ट होता है, तो इन्वर्टर का काम ही होता है कि ये डीसी करंट को एसी में सप्लाई करे। तो उसमें दोस्तों डीसी से एसी करने में थोड़ा सा करंट जो है दोस्तों लॉस हो जाता है, मतलब थोड़ा सा करंट जो है बर्बाद हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों हम अगर हमारा यूपीएस जो है वो हमारे घर में सप्लाई भेज रहा है तो उसमें भी थोड़ी सी करंट जो है वो लॉस हो जाती है। तो यहाँ पर हमने कितने से कैलकुलेट किया था, 150 से मैंने कैलकुलेट किया था यहाँ पर 12 से, तो हमारा आंसर निकल के आया था 1800। तो अब हमें क्या करना है, पावर फैक्टर, हमारी battery का पावर फैक्टर कितना होता है, 0.8। तो ठीक है, तो यहाँ पर फिर से हमें मल्टीप्लाई करके यहाँ पर 0.8 कर देना है, क्योंकि दोस्तों battery का पावर फैक्टर होता है 0.8, मतलब जो भी करंट हमारा लॉस होता है वो 0.8 तक होता है। तो यहाँ पर हमारी battery का इक्वल जो है वाट आगे आ चुका है 1440 वाट, मतलब हमारा 150 एम्पियर की जो battery है वो 1440 वाट तक का हम उस पर लोड चला सकते हैं।
अब दोस्तों ये तो हो गया कि हमारा Battery जो है वो 1440 वाट की है, तो 1440 वाट में हम जितना कुछ चलाना चाहते हैं चला सकते हैं। अब यहाँ पर हमें देखना है कि हम हमारे घर में कौन-कौन सी डिवाइसेस हैं। जैसे दोस्तों हमारे घर में एक सीलिंग पंखा है तो 50 वाट का हो गया, एक टीवी है दोस्तों तो हमारा टीवी भी 50 वाट का हो गया। अब यहाँ पर टीवी के साथ सेटअप बॉक्स भी है तो ये भी 50 वाट का हो गया। सबको हमें कैलकुलेट कर, सबको दोस्तों हमें प्लस करते रहना है और सबको एक साथ ऐड कर लेना है। अगर दोस्तों हम लाइट जलाते हैं, तकरीबन दोस्तों हम 100 वाट का एलईडी लाइट जलाते हैं। इसके बाद अगर हम एक कूलर भी चलाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हमारा कूलर हो जाता है 75 वाट का, तो टोटल यहाँ पर 300 वाट निकल के आ जाता है। तो यहाँ पर हमारा Battery कितने का था, 1440 वाट। तो अब इसको हमें क्या करना है, डिवाइड कर देना है 300 से। तो यहाँ पर ये हमें निकल के आ गया 4.8 घंटा। मतलब कि दोस्तों अगर हम जिन मतलब दोस्तों जितने भी डिवाइसेस का मैंने नाम रखा है आपके सामने, उन सभी डिवाइसेस को हम 4.8 घंटे तक हम आसानी से चला सकते हैं। अब ये दोस्तों 4.8 घंटा है तो इसको हमें 8 घंटा जो है, 0.8 घंटा जो है, इसको हमें मिनट में कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो 4 घंटे तो हो गया, तो 0.8 से हमें क्या करना है, 60 से हमें मिनट, अ, 60 से हमें मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पर 48 आता है। तो मतलब यहाँ पर 4 घंटा और 48 मिनट हम अपनी Battery से ये सारे लोड जो है वो आसानी से चला सकते हैं। मतलब दोस्तों अगर आप अपना लोड जो है बढ़ाना भी चाहते हो तो आप बिल्कुल बढ़ा सकते हो, बस आपको लिमिटेड रखना है कि आपका जो लोड है वो साढ़े सात एम्पियर से ज़्यादा तक नहीं हो। अब दोस्तों कैसे हमें पता चलेगा कि हमारा लोड जो है वो साढ़े सात एम्पियर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और क्यों नहीं होना चाहिए? कि उस पर दोस्तों हम सात एम्पियर से ज़्यादा लोड हम नहीं दे सकते हैं, क्योंकि उसकी जो कैपेसिटी होती है उतनी ही होती है। अगर उससे ज़्यादा लोड देते हैं तो हमारे Battery जो है उसका जो पानी है वो तेज़ी से उबलना शुरू हो जाएगा और Battery जो है वो धीरे धीरे ख़राब स्थिति में पहुंचना शुरू हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों मैक्सिमम हम अपने डेढ़ सौ एम्पियर की Inverter Battery से साढ़े सात एम्पियर ही लोड दे सकते हैं। अगर दोस्तों हमारे घर का लोड 300 वाट था तो इसको हमें क्या करना है, 220 से डिवाइड कर देना है, क्योंकि हमारा जो ऑलरेडी यूपीएस जो है आउटपुट कितना सप्लाई निकाल रहा है 220 वोल्ट। क्योंकि दोस्तों हमारा 220 क्या है, ये हमारा यूपीएस जो है आउटपुट निकाल के दे रहा है। तो इसका जो एम्पियर निकल के आ जाता है 1.33 एम्पियर। मतलब दोस्तों 1.33 एम्पियर आ रहा है। इसमें हम दोस्तों और भी डिवाइसेस को जो है एक साथ बढ़ा भी सकते हैं। तो इसमें दोस्तों हम मैक्सिमम साढ़े सात एम्पियर तक लोड दे सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से इन सभी डिवाइस को आसानी से चला भी सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो में आपको क्लियर सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। और दोस्तों आप चाहें तो मेरे से पर्सनली क्वेश्चन भी कर सकते हो, जैसे हमारे इंस्टाग्राम पे आप मुझे पर्सनली फॉलो करके मुझे मैसेज कर सकते हो। आपके सामने आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा मेरा इंस्टाग्राम का यूज़र आईडी। सो गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।